वेल्कम यूवल तो यूवल तो यूवरेट यूट्यूब चैनल राइटूकेशनल वेर यूप्रिपेट फॉर उप्रिटी चीटीटी के विए सनीवेस्ट डी ट्रिपल आस बी वीडियो शिक्ष्रक भरती प्रक्षा 2019 दोस्तों मित्रों और मेरे प्यारे भाईयों और बहनों आज यूपीटीटी की यूपीटीटी 2018 की कोड अपडिल लेका हैं और बहुत ही कुसकबरी आप लोगों के लिए बन सकती है जिन मित्रों के एक दो तीन चार और एवन चार से पांच नमबर भी अगर रुक रहे थे त तो ध्यान से एक एक बात को सुनिएगा तो कमेंट करिएगा सबसे पहली बात और जो प्रशन ना समझ में आए तो कमेंट करके अवश्च पूछें अभद्रता और गलत प्रशनों को ना पूछें और अभद्र सब्दों का प्रयोग ना करें एक सिक्षक होने का दाइत तो समझें कि एक सिक्षक है तो उसका समाज पे क्या प्रभाव पड़ता है उसके सब्दों का क्या प्रभाव पड़ता है उसको अगर आप समझते हैं तो एक भावी सिक्षक बनने से आपको कोई सरकार कोई सीमा और कोई संस्थान नहीं रोक सकती यह मेरा पूरा मैं इसको पूरे दावेक साथ आपको कह सकता हूं तो UPTT 2008 की कोट अपडेट है ये और तारीक पे तारीक इतने नमबर बढ़ने की पुरी प्रबल समावना है तो वीडियो पूरा देखिएगा और मैक्शिममम शेर करिएगा उन मित्रों तक ये वीडियो पहुँचना चाहिए जिन मित्रों की जरूरत है ठीक है दोस्तों तो जरूर इसको शेर करिएगा अच्छा लगे तो लाइक करिएगा और अभी तक चैनल सस्क्राइब नहीं कहें तो प्लीज चैनल को सस्क्राइब करिएगा अच्रे Nep देखते हैं खास क्या है जो आप लोग इतनी दिन से इंतिजार कर need LED हरे दे बारतारीक बारतारीक और पूरी अपडेट हो गई पूरी सुनवाई हो गई और जानते हैं क्या है खास hype update कोट ने पांच प्रशनों को मान लिया है ध्यान से सुनियेगा कोट ने पांच प्रशनों को मान लिया है जिसमें तीन आउट ओफ सिलेबस प्रशन परत और दो भी सई हैं ठीक है सिलेबस प्रशन पर दो भी सई हैं बाकि कुछ विवादित प्रशनों को लेकर कुछ निर्ण नहीं हो पाया है क्योंकि time इतने cases रहते हैं तो सब पे time नहीं मिल पाता है तो overall ये last case था आपका एकदम last में time मिला होगा तो जितने time मिले हो उस पे 5 प्रशनों को माना गया है तीन को out of syllabus और दो के जो विवादित प्रशन है दो के उत्तरों को भी सही माना गया है और बाकी के जो कुछ विवादित प्रशन बचे हुए है उस पे अभी निर्णय नहीं हो पाये उसके लिए अगली date मिली है कोट विशेव विशेशग की बात से सहमत होकर काफी प्रशनों को लेकर PNP का दावा सही माना जिस पर अभ्यरतियों के वकील कुछ गलत प्रशनों को लेकर और और भी साक्ष दिखाना चाते हैं इसलिए कोट एक अंतिम दिन 18 दिसंबर को देने को राजी हो गया है तो ये डेट काफी महत्पूर होने वाली है 18 दिसंबर 2018 उन मित्रों के लिए क्योंकि इसके बाद 19 और 22 दो दिन बसते हैं आपके फॉर्म के लिए फॉर्म फिलप करने के लिए तो बहुत ही महत्पूर हो जाता है अब हागी अगर ऐसे कुछ केस आती है तो सायद आपके डेट एक्सेंडेंशन की भी पूरी प्रबल सम्मावना बनती है क्यों क्योंकि आपके रिजल्ट अगर नंबर बढ़ते हैं तो आपको तो काफी कम टाइम मिलेगा तो मुझे लगता है कि 20 से सायद डेट एक्सेंड भी हो सिक्षकबरती परिक्षा के लिहाज से तो उसको ध्यान में रखते हुए सारी चीजे होंगी तो ध्यान से पुना सुन लिजे कि 5 प्रशनों कोटे 5 प्रशनों को मान लिया है ध्यान से सुनियेगा मित्रों कोई कमेंट अगर करिएगा तो ध्यान पूरों करिएगा ज जिन में से 3 आउट ओफ सिलेबस के लिए बोला गया है इनी 5 में से 5 टोटल है तीन आउट ओफ सिलेबस है और 2 के प्रशनों के जो उत्तर साक्ष्ट द्वारा प्रस्तुत किये गए थे उन 2 प्रशनों को भी माना गया है बाकी कुछ प्रशन हैं जिन पर क्यूंकि टोटल 8 से प्रश्चनओ पर रिड़ दायर हुई थी पूरे साख्ष प्रस्तुत हुए थे लेकिन इस आठ से दस प्रश्चनों पर क्योंकि आज सची प्रच्छा नियामक प्राधिकारी अनिल भूषय जी भी वहाँ पे मौजूद थे तो वह अकेले तो गए नहीं थे उन्होंने अपन पूरी टीम लेके गए थे तो आठ से दस प्रश्णों का पूरा विश्लेशन हुआ कोट के नियाधीश जी जी ने उन्होंने सब के दोनों पच्छों की बात सुनी लोगों चात्रा जो भी भेरती थे उनके द्वारा प्रश्ण और जो उनके द्वारा पत्ति जताई गए तो उसके साक्ष प्रस्तूत किये गए NCRT और SCRT किताबों से और इधर से विशे विशेशग्य और फरिच्छा नहाँ प्रादिकारी अनिल भूशन शतिरुवेदी जी ने भी अपने सारे विशेशग्यों के द्वारा उत्तरों का मुल्यांकन किया और पांच प्रश्णों को आठ दस में से पांच प्रश्णों को सही मान लिया है ठीक है दोस्तों तो बहुत ही बड़ी अपडेट है पांच नंबर तो फिक्स्ड हो गए न आपके अब आगे चलते हैं इस पे इन पांच प्रश्णों में तीन आउट आउट अफ सिलिवस माना गया हर दो को उतर जो अबहरती द्वारा प्रस्तूद गया है उनको दो उतर सही मान लिया है ठीक है अगर उतर को समलित किया जाता है तो आपको एक डेट और दी गई है अठार दिसंबर जहां पर यह सुनवाई होगए क्योंकि timing का यही matter करता कि इतनी सुनवाईयां रहती इतने cases रहते हैं तो time थोड़ा matter बिंग करता है तो अगर यह है तो code series बात है कि date extend होगी आपके जो 20 तारिक है examination form की आपको भरने की 2019 की सिश्चक भरती की तो वो date आपकी बढ़ेगी क्योंकि आपका result ठार को आएगा जिन म आपका जरूर आप सफल होंगे क्योंकि मैंने बोला है be positive and be motivate always क्योंकि आशा के किरण हमेशा बनाए रखनी चाहिए जिन मित्रों ने इस महानकारे में सबका साथ दिया है बहुत-बहुत सबका आभार क्योंकि छात रित में सर्वोपरी सब लोगों एक साथ हाथ पकड़ें सबको बढ़ा यहां कि पांच नंबर तो यह आपके हो गए यह कोई नहीं चीन सकता आपको तो पांच नंबर से जिन मित्रों का रुका हुआ था उन मित्रों के लिए बहुत भड़ी खुशगबरी हो सकती है यह news तो maximum से maximum share करिएगा कोई भी आपको प्रश्न हो तो साधार प्रण भाषा में बोलचाल की भाषा में जो हम आप एक पढ़े लिखे व्यक्ति पढ़े लिके सिक्षक के तौर पर उन भाषाओं को प्रयोक करते हैं उन भाषाओं में आप जरूर कमेंट करें मैं जरूर उसके उत्तर दूँगा और जहां तक हो सके अभद्द्रता और जो भी चीज़ें इसको वरजित करें इसका एलोवेशन ना करें क्योंकि हम आप ही भावी सिक्षक बनेंगे तो वहीं आके चलके उनसी का अनुकरण होके आके का जो समाज हो ही आगे बढ़ेगा तो इसको जरूर मर्यादित अपने भाषा में उत्तर प्रश्न अपने पू निराशा पूरी ग्रसित कर ली थी उनके लिए एक आशा की किरण ये वीडियो बन जाए बस मेरा यहीं उद्देश है तो प्लीज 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 शेर करना प्लीज मत भूलिएगा थैंक्यू सो माच